Hello friends, welcome to my channel exam warriors. Friends, इस वीडियो में हम जानेंगे 2019 में संपन्न सभी सैन्य अभ्यासों को। दोस्तों, ये टॉपिक आए दिन एग्जाम के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गए, इसलिए हम सभी पॉइंट्स को ध्यान से देखेंगे। पहले तो कुछ बातें कर ले इसके बैकग्राउंड्स में, फिर सभी एक्सरसाइज को बारी बारी से देखेंगे और अंत में एमसीक्यू के माध्यम से प्रैक्टिस करेंगे। दोस्तों, पहली बात तो सैन्य अभ्यास है क्या? तो यह है एक मिलिट्री ऑपरेशन है जो बिना लड़ाई के ही लड़ाई की तैयारी करता है। बिना लड़ाई किए, बिना किसी कॉम्बैट के ये लड़ाई के लिए हमेशा कैसे रेडी रहना और कैसे लड़ना है, इस चीज़ की तैयारी करता है। मिलिट्री एक्सरसाइज तीन लेवल पे किए जाते हैं, एक डोमेस्टिक, दूसरा बायलेटरल और तीसरा मल्टीलेटरल। डोमेस्टिक मतलब हमारे सेना ही इसमें भाग लेते हैं और बायलेटरल मतलब दो देशों के सेना भाग ले, सेनाएं भाग लेते। इसका मकसद क्या, कुछ तो मकसद होगा। तो पहली बार जब अपने देश का सेन, देश की सेनाएं जब युद्धाभ्यास करती है तो उसका मकसद होता है सेना के हर एक अलग-अलग विंग में एक हारमोनी डेवलप करना, सामंजस्य डेवलप करना, सभी कमानों को समान रूप से युद्ध कुशलता का विकास करना उसका। और जब अन्य देशों के साथ एक्सरसाइज होता है तो इसका क्या उद्देश्य होता है, तो दुनिया के विभिन्न देशों की सेनाओं के युद्ध प्रवीणता से अपने सेनाओं को प्रशिक्षित करना तथा युद्ध कौशल के माध्यम से सैन्य ताकत का विस्तार करना। हाँ, इसके बाद युद्ध के जो गूढ़ रहस्य होते हैं सभी कंट्रीज के, कोई कुछ स्पेशल होते हैं, उनको सीखना। और हम भारत, हमारे भारत जैसे देश के लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वर्ल्ड के चौथे सबसे मजबूत सैन्य बल वाले देश हैं, तो हमारे लिए तो ये और इम्पोर्टेंट हो जाता है। एग्जाम के व्यू से अपने देश की सेनाओं के बीच में जो युद्धाभ्यास होता है उतना इम्पोर्टेंट नहीं, उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वर्ल्ड वाला। तो वर्ल्ड के दूसरे दूसरे देशों से दो तरह से होता है, कुछ रेगुलर एक्सरसाइज है, कुछ एडहॉक है जो कभी-कभी होते हैं कभी नहीं होते। और जो रेगुलर एक्सरसाइज है तकरीबन हर वर्ष होते हैं, उनमें भी कभी नहीं भी होते हैं, लेकिन वो रेगुलर है कि उसी देश के बीच में होता है, उसका कुछ नाम अलग नहीं होता। एग्जाम में इसका इंपॉर्टेंट इसके लिए बढ़ जाता है, ये सामरिक दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर वियतनाम के साथ इंडिया का कोई दक्षिण चीन सागर में अभ्यास हो जाता है तो चीन की परेशानी बढ़ जाती है। तो इस सब की वजह से ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के दृष्टि से भी। एग्जाम में नॉर्मली क्वेश्चन दो तरह से पूछे जाते हैं कि कौन सा अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ, क्योंकि भारत के सापेक्ष संदर्भ में ही क्वेश्चन पूछा जाएगा। दूसरा, ये एक्सरसाइज कहाँ पे आयोजित हुआ, ऐसे करके क्वेश्चंस बनते हैं। तो चलिए हम प्रैक्टिस करते हैं। पहला अभ्यास है धर्म गार्जियन, ये हुआ इंडिया और जापान के बीच में और ये आयोजित हुआ मिजोरम में। इसमें भाग लिया इंडियन आर्मी और जापानीज आर्मी ने। धर्म गार्जियन नाम से थोड़ा देखिए, इंडिया भी धार्मिक देश है और जापान भी बौद्ध धर्म से रिलेटेड है, इस लिहाज इस हिसाब से इसका नाम थोड़ा शॉर्टकट डेवलप कीजिए और प्लस उसी नाम में से ही लिंक कीजिए। सेकेंड एक्सरसाइज शक्ति, ये हुआ इंडिया और फ्रांस के बीच में राजस्थान में।
थर्ड है समुद्र शक्ति, ये सेकेंड एडिशन था और ये आयोजित हुआ किया गया इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में। समुद्र शक्ति, इंडोनेशिया चूँकि समुद्र में है तो समुद्र शक्ति इस हिसाब से इसका नाम है। ये आयोजित हुआ बे ऑफ बंगाल में, बंगाल की खाड़ी में आयोजित हुआ, नवल एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है एक्सरसाइज सिंधु सुदर्शन, ये सातवां संस्करण था। ये हमारे देश का डोमेस्टिक एक्सरसाइज है। ये आयोजित किया गया पोखरण में, आर्मी का एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है काजिंद। काजिंद में नाम देखिए कजाकिस्तान एंड इंडिया, तो ये एक्सरसाइज हुआ कजाकिस्तान और इंडिया के बीच पिथौरागढ़ उत्तराखंड में। इसका वर्ड थोड़ा सा ये ब्रेक करके देखिए, K A Z Kazakhstan and I N D India. इसी हिसाब से लिंक कर करके याद कीजिए, कुछ शॉर्टकट अपना डेवलप कीजिए, क्योंकि हमारा शॉर्टकट से मैं भी हमारे लिए वो फ़ायदेमंद हो, आपको एडजस्ट डाइजेस्ट होगा नहीं होगा ये मायने रखता है। नेक्स्ट हिम विजय, ये कॉम्बैट एक्सरसाइज है, ये हमारा डोमेस्टिक एक्सरसाइज है, अरुणाचल प्रदेश में हुआ है। इसका पर्पस था जो पहाड़ी इलाका जो डोकालाम वगैरह के एरिया पे उस सब पे चढ़ाई करके अगर कभी नौबत आए तो हम लोग कैसे ट्रेंड रहे। नेक्स्ट है नोमैडिक एलिफेंट, ये हुआ इंडिया एंड मंगोलिया के बीच। मंगोल ऐसे भी नोमोडिक थे, खानाबदोश वगैरह, तो नोमोडिक एलिफेंट नाम का एक्सरसाइज इंडिया और मंगोलिया के बीच हुआ। ये हुआ बकलोह में, आर्मी एक्सरसाइज है ये। नेक्स्ट है centre, T S E N T E R, ये रसिया ने कराया अपने देश में, रूस में ही आयोजित हुआ ये। इसमें कंट्रीज भाग लिए थे China, Tajikistan, India, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Pakistan and Uzbekistan, बहुत सारे कंट्रीज भाग लिए थे। और ये मिलिट्री ऑपरेशन था, इसमें सेना के विभिन्न कमांड के फोर्स बल थे। नेक्स्ट है हैंड इन हैंड, ये इंडिया और चाइना का एक्सरसाइज है। ये दिसंबर में उमरोई मेघालय में स्टार्ट हुआ। नेक्स्ट है सिटमैक्स, ये है इंडिया, थाईलैंड एंड सिंगापुर का एक्सरसाइज। ये पोर्ट ब्लेयर में हुआ, नवल का एक्सरसाइज है। इसमें एस आई सिंगापुर, टी से थाईलैंड, एम से मैरीटाइम मैरिटल एक्सरसाइज नेवी का है इसके लिए। नेक्स्ट है इकुवेरिन, ये हुआ इंडिया और मालदीव के बीच में, पुणे महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है युद्ध अभ्यास 2019 अमेरिका, इंडिया और अमेरिका के बीच में हुआ, ये आयोजित किया गया वाशिंगटन में। सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि मैक्सिमम एक्सरसाइज अपने इंडिया में इस बार हुआ, कुछ ही दूसरे देशों में हुआ, तो ये भी बात ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है मैत्री, ये हुआ इंडिया और थाईलैंड के बीच में, ये आयोजित किया गया था मेघालय में, इसमें आर्मी ने भाग लिया। नेक्स्ट है टाइगर ट्रंप, ट्रंप कहाँ के राष्ट्र कहाँ के राष्ट्रपति है? अमेरिका के। तो ये भी एक्सरसाइज हुआ था इंडिया एंड अमेरिका के बीच, ये विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में।
नेक्स्ट है चांगथांग, ये हमारा इंडिया का अपना एक्सरसाइज है, ये ईस्टर्न लद्दाख में, में संपन्न हुआ। नेक्स्ट है मालाबार एक्सरसाइज, ये, ये एक्सरसाइज है इंडिया जापान एंड यूएसए, ये इसका पह-, इससे पहले भी इसका संस्करण हुआ है और ये संपन्न हुआ इस बार जापान में, नवल एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है Indo Thailand, Indo Thai corporate 2019, इसमें नाम से ही क्लियर है इंडिया और थाईलैंड का एक्सरसाइज है, ये, आ, संपन्न हुआ थाईलैंड में, ये नवल एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है काजिंद, फिर यही काजिंद, इसको ब्रेक कीजिए, का, काज मीन्स कजाकिस्तान, इनफैक्ट ये रिपीट हो गया, चलिए इसको हम स्किप करते हैं। नेक्स्ट है मैनमती मैत्री एक्सरसाइज 2019, ये हुआ बीएसएफ, इंडियन बीएसएफ और, अ, बॉर्डर गार्ड्स ऑफ बांग्लादेश के बीच में, यह आयोजित हुआ सिपाही जाला बांग्लादेश। नेक्स्ट है मित्र शक्ति, ये छठा संस्करण था, ये होता है इंडिया और श्रीलंका के बीच, हम दोनों मित्र हैं, इस, इसे याद रखिए, मित्र शक्ति इंडिया और श्रीलंका के बीच, ये आयोजित हुआ श्रीलंका में, इसमें आर्मी और अन्य भी सेनाएं भाग ली। नेक्स्ट है वारफेयर एक्सरसाइज, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है वारफेयर एक्सरसाइज, इस, इसका नाम है इंड स्पेस एक्सरसाइज। ये हमारा देश के सेनाओं ने, सभी सेनाओं मिल करके किए, ऑल थ्री मिलिट्रीज। ये हुआ अंडमान द्वीप पे बंगाल की खाड़ी में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसी के लिए मैं इसे, अ, बोल्ड किया। ये फ्यूचर में, अभी तो लैंड पे वार हो ही रहा, अब फ्यूचर में स्पेस वार के संभावनाओं को देखते हुए हमारा भारत सरकार पहले से इस चीज़ के लिए तैयार है। और यही है कि स्पेस, स्पेस टेक्नोलॉजी से सेनाओं को एक्ट ये किया जा रहा है कि किसी कभी स्पेस वार हो तो उसमें हम पीछे ना रहें। नेक्स्ट है गरुदा, सिक्स, सिक्स्थ एडिशन था, अ, इंडिया और फ्रांस के बीच में हुआ, ये आयोजित किया था फ्रांस के मॉन्ट दे मार्शन शहर में। नेक्स्ट है India Africa field training exercise, ये भारत और अफ्रीका नाम से ही पता, अ, क्लियर है। ये हुआ आयोजित पुणे में, औध मिलिट्री स्टेशन है वहीं पे आयोजित हुआ पुणे में। नेक्स्ट है बोल्ड कुरुक्षेत्र, ये है एक्सरसाइज इंडिया और सिंगापुर के बीच का, ये भी, ये झांसी उत्तर प्रदेश में आयोजित किया गया था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सिम्बेक्स, सिम्बेक्स है इंडिया और सिंगापुर के बीच, ये साउथ चाइना सी में, दक्षिण चीन सागर में आयोजित किया गया था। नाम से क्लियर है, सिंगापुर, इंडिया और मैरिटल एक्सरसाइज है, इसके लिए एम, तो सिम्बेक्स साउथ चाइना सी में आयोजित हुआ, इंडिया और सिंगापुर का एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है वरुणा, यह है इंडिया और फ्रांस का एक्सरसाइज है, गोवा के कोस्टल एरिया में आयोजित हुआ।
ये नवल एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है ऑसिनडेक्स 2019। ऑसिनडेक्स नाम से clear, A U S Australia, I N D India, exercise संपन्न हुआ विशाखापत्तनम में, नवल एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है IMBEX, first India then Myanmar, तो ये आयोजित हुआ इंडिया और म्यांमार में। ये चांदी मंदिर मिलिट्री स्टेशन में हुआ, ये आर्मी का एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है डिजास्टर कंट्रोल एक्सरसाइज है, इंडिया और जापान के बीच हुआ योकोहामा शहर में जापान के, नवल एक्सरसाइज है। इसका उद्देश्य था डिजास्टर के समय में कैसे क्षति को कम किया जाए, इसके लिए से, सेना को ट्रेंड करना। नेक्स्ट है अल नागा थर्ड, ये थर्ड एडिशन था, इंडिया और रॉयल आर्मी ऑफ ओमान के बीच में हुआ ये, ये ओमान के शहर में हुआ, जेबेल अल अखदर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं संप्रीति। संप्रीति एक्सरसाइज हुआ इंडिया, इंडिया और बांग्लादेश के बीच में, ये तंगेल शहर बांग्लादेश में, ये आर्मी का एक्सरसाइज था। चलिए दोस्तों आगे हम कुछ ऐसे एक्सरसाइज की बात करते हैं जो बायलैटरल है और ये फिक्स है कि ये एक्सरसाइज भारत और इन्हीं देशों के साथ होता है। पहला है शक्ति, ये भारत और फ्रांस के साथ होता है, थल सेना का अभ्यास है। दूसरा है अजय वॉरियर, भारत और ब्रिटेन के साथ होता है, ये भी थल सेना का अभ्यास है। ब्रिटेन वॉरियर है, भारत हमारा अजय है, इसके लिए अजय वॉरियर। नेक्स्ट है खंजर, भारत और किर्गिस्तान के बीच होता है, ये भी थल सेना का अभ्यास। नेक्स्ट है इम्बैक्स, ऊपर देखे भी थे इस साल के लिए, इम्बैक्स है भारत और म्यांमार का एक्सरसाइज, ये थल सेना का है। नेक्स्ट है गरुड़ शक्ति, भारत और इंडोनेशिया, ये भी थल सेना का एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है इक्वेरियन, ये भारत और मालदीव का एक्सरसाइज है, ये भी थल सेना का एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है हरिमऊ शक्ति, ये भा-, ये भी भारत और मलेशिया का एक्सरसाइज है, थल सेना का एक्सरसाइज है। नेक्स्ट है सूर्य किरण, ये हमारा नेपाल का एक्सरसाइज है, ये भी थल सेना का अभ्यास है। नेक्स्ट है विन बैक्स, ये नाम से क्लियर है, वियतनाम, भारत और वियतनाम का एक्सरसाइज है, नवल एक्सरसाइज है ये। नेक्स्ट है मालाबार, भारत और जापान और अमेरिका, इसमें तीन कंट्री होते हैं, इस साल भी आयोजित हुआ था, ये भी नवल एक्सरसाइज है। ये एक्सरसाइज रेगुलरली होते रहते हैं, हमारा रेगुलर एक्सरसाइज अगर रेगुलर नहीं भी हुए लेकिन ये इन्हीं कंट्रीज के बीच होते हैं। चलिए आगे हम ऑब्जेक्टिव्स के माध्यम से कुछ तैयारी करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है सिम्बेक्स, सिम्बेक्स 2019 नवल एक्सरसाइज भारत और किस देश के बीच संपन्न हुआ? तो इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भारत और सिंगापुर के बीच में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत और सिंगापुर के बीच बोल्ड कुरुक्षेत्र सैन्य अभ्यास कहाँ आयोजित हुआ था? ये जगह पूछ रहा है। ये आयोजित हुआ था झांसी, उत्तर प्रदेश में। क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर ए। भारत और यूएसए के बीच टाइगर ट्रम्प 2019 सैन्य अभ्यास कहाँ आयोजित हुआ था? इसका आंसर है option number C, Visakhapatnam, Andhra Pradesh में आयोजित हुआ था।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑसिनडेक्स 2019 सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ? ऑसिनडेक्स ऑस्ट्रेलिया, नाम से क्लियर है। क्वेश्चन का आंसर है option number A, option number A question का सही आंसर है। नेक्स्ट है, भारत और कजाकिस्तान के बीच काजिन 2019 सैन्य अभ्यास कहाँ आयोजित हुआ? यह भी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन का आंसर है डी, पिथौरागढ़, उत्तराखंड में हुआ है पिथौरागढ़ जगह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वरुणा 2019 सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच आयोजित हुआ? वरुणा भारत और फ्रांस। क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर बी, भारत और फ्रांस। नेक्स्ट है, भारत और बांग्लादेश के बीच संप्रीति 2019 सैन्य अभ्यास कहाँ आयोजित हुआ? क्वेश्चन का आंसर है Tangail Bangladesh, option number C, C option number question का सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अजय वरीय सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच होता है? अजय वरीय सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच होता है? क्वेश्चन का आंसर है option number D, Britain. Bharat और ब्रिटेन के बीच में एक्सरसाइज होता है, ये हमारा रेगुलर एक्सरसाइज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और बांग्लादेश के बीच मैनामती मैत्री एक्सरसाइज 2019 कहाँ आयोजित हुआ? ये आयोजित हुआ था सिपाही जाला। दोस्तों ये थोड़ा सा टाइपोग्राफिकल एरर है, आप लोग सही कर लीजिएगा। सिपाही जाला क्वेश्चन का आंसर है सिपाही जाला, ये क्वेश्चन का सही आंसर है ए, सिपाही जाला। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इम्बेक्स 2019 नवल एक्सरसाइज भारत और किस देश के बीच हुआ? तो ये हुआ था, नाम से clear, IMBEX Indian and Myanmar. Question का आंसर है option number D, India Myanmar.
Video को शुरू से लेकर अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों इम्प्रूवमेंट से रिगार्डिंग आपके कुछ सुझाव हो तो कृपया हमें कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उस पर ज़रूर अमल करेंगे। Thank you.